तो हे गाईज, वेलकम बैक ए नी वीडियो, तो गाईज इस वीडियो में आज हम कमपैरिजन करेंगे पोको के X3 और पोको के X2 का तो गाईज यह जो दोनों ही स्मार्टफोन है वो आपको अफिशली पोको की तरफ से मिल चुकी है तो इस वीडियो में हम पूरा का पूरा कमपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि कौन सा स्मार्टफोन आपको बैस्ट मिलता है और देखेंगे कि कितनी इंप्रूम्मेंट के साथ आपको पोको का X3 देखने के लिए मिलता है तो आप ये वडियांट तक ज़रूर देखे और अगर आप चैनल पर नहीं आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल एकन को दबा ले ताकि आप अनवले अपडेट को मिस ना करे तो अगर सब से पहले हम बात करें दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले के साइस की जबकि जो Poco का X2 है उसमें आपको 120Hz पर डिस्प्ले के refresh rate मिलते हैं और 120Hz पर ही touch sampling rate देखने के लिए मिल जाते हैं तो जो डिस्प्ले का आपको response अच्छा देखने के लिए मिलेगा वो Poco के X3 में देखने के लिए मिलेगा जबकि जो Poco का X2 है उसमें आपको snapdragon का 730G वाला processor मिलता है जो 2.2GHz पर clogged है तो अबरहुल देखा जाए जो आपको performance अच्छी मिलेगी वो थोड़ी सी Poco के X3 में ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी इतनी भी ज़्यादा आपको performance का difference नहीं मिलेगा दोनों इस smartphone में और यही बात दोनों smartphone के RAM और storage variant की तो Poco का X3 और जो Poco का X2 है इन दोनों में ही आपको 60V RAM 64GB वाला variant मिलता है जिसमें आपको LPDDR4X वाली RAM दी गई है और UFS 2.1 वाली storage देखने के लिए मिलती है जो second variant अब वो 60V RAM 128GB वाला है और जो third variant अब आपको India में भी मिल सकता है जिसमें आपको 8GB की RAM 128GB की storage देखने के लिए मिल सकती है और यह बात दोनों smartphone के camera की तो Poco का X3 है उसमें आपको 64MP का rear camera मिलता है जिसमें आपको Sony का IMX 582 वाला sensor मिलता है और जो Poco का X2 है उसमें भी आपको 64MP का rear camera मिलता है बट उसमें आपको Sony का IMX 686 का sensor मिलता है तो यहां पर मुझे समझ नहीं आई कि Poco ने इसे downgrade क्यों गिया 64MP camera sensor को बट जो Poco का X2 है उसमें आपको IMX 686 का sensor मिलता है 13MP का आपको ultra wide angle camera मिलता है Poco के X3 में जबकि जो Poco का X2 है उसमें आपको 8MP का ultra wide angle camera मिलता है और दोनों में आपको 22MP का depth sensor और macro sensor मिल जाता है और रही बाद दोनों ही smartphone के front camera की तो Poco का X2 है उसमें आपको 20MP plus 2MP के 2 camera's मिल जाती है जो front वाली side जो 2MP camera sensor वो front के लिए है जिससे आप काफी अची portrait selfies क्लिक कर सकते हो जबकि जो Poco का X3 है उसमें आपको 20MP का front facing camera मिलता है तो overall देखा जाए जो camera's है वो आपको Poco के X3 में अच्छे मिलेंगे बट फिर भी आपको 2 camera's मिल जाते हैं Poco के X2 में front वाली side और यह बात दोने smart phone की battery की तो Poco का X3 है उसमें आपको 5,160 mAh की battery मिलती है जिसमें आपको 33W की fast charging का sport मिलता है जबकि जो Poco का X2 है उसमें आपको 4,500 mAh की battery मिलती है जिसमें आपको 27W की fast charging का sport मिल जाता है तो battery और fast charging के मामले में आपको Poco का X3 अच्छा देखने के लिए मिलता है उस smartphone में आपको थोड़ी ज़्यादा battery backup देखने के लिए मिल जाएगा और जो charging है वो भी आपको fast देखने के लिए मिल जाएगी तो overall देखा जाए तो इतना बड़ा upgrade आपको नहीं मिलता अगर आप compare करते हो Poco के X2 से तो मेरे ख्यास से इतनी ज़्यादा price के साथ ये smartphone इंडिया में launch नहीं होना चाहिए जितनी price के साथ ये European market में launch किया गया है वहाँ इस smartphone की जो starting price है वो आपको 19,000 रुपे देखने के लिए मिलती है बट उन्होंने एक discount भी लगाया हुआ है जिसकी मरसे आप 17 से लेकर 18,000 रुपे में इस smartphone को purchase कर सकते हो वो सिरफ European market के लिए है इंडिया में ये जो smartphone अब आपको सिप्तमबर के मत में मिल जाएगा तो आप लेकर चलो कि टू या थ्री वीक्स के अंदर आपको पोको का X3 इंडिया में देखने के लिए मिल चाएगा और ये जो smartphone अब काफी यदा बैपसर पर certified भी हो चुका है तो जल्द दिये जो smartphone अब आपको इंडिया में मिलेगा और मुझे लग रहा है जिसकी price होनी चाहिए इंडिया में जो starting variant है जिसमें आपको 60V की RAM, 64GB की storage मिलती है उसकी price आपको 17 से लेकर 18,000 के बीच में होनी चाहिए अगर इस price के साथ ये smartphone लोच होता है तो ये ठीक ठाक specification के साथ आता है तो guys I hope कि आपको ये comparison अच्छा लगा हुआ तो इस वीडियो को like कर दीजे, share कर दीजे और चैनल को subscribe भी कर दीजे और साथ है के बेल को दवा दीजे ताकि आप अनवले update को मिस ना करें